PsychoTalk लेक्चर सीरीज के नए लेक्चर में आपका स्वागत है। जब भी हम कोई साइकोलॉजिकल स्टडी करते हैं तो स्टडी के बाद हमें कुछ डेटा मिलता है और उस डेटा की स्टैटिस्टिकल एनालिसिस कर हम फाइंडिंग तक पहुंचते हैं। और इन स्टैटिस्टिकल एनालिसिस में कई बार ज़रूरत होती है कि जो वेरिएबल्स हैं उनके बीच के संबंधों को ज्ञात किया जाए। अगर दो वेरिएबल्स के बीच क्या रिलेशनशिप है इसको अगर हम जानना चाहते हो या इसकी स्टडी करना चाहते हो तो यह मनोविज्ञान की भाषा में सहसंबंध या Correlation कहलाता है। आज के लेक्चर में हम लोग इसी पर चर्चा करेंगे और यह जानने की कोशिश करेंगे कि Correlation है क्या, Correlation को क्लासिफाई हम कैसे कर सकते हैं और Correlation का कैलकुलेशन Spearman's मेथड द्वारा हम कैसे कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और समझते हैं Psychological Statistics में Correlation क्या होता है। Welcome back. Psychological studies में कभी-कभी हमें दो वेरिएबल्स के बारे में कुछ डेटा मिलता है। उन डेटा के आधार पर हम यह जानना चाहते हैं कि उन दोनों वेरिएबल्स में संबंध क्या है। क्या एक वेरिएबल बढ़ता है तो दूसरे वेरिएबल में कोई बढ़ोतरी या कमी होती है या कोई परिवर्तन नहीं होता है। Psychology की लैंग्वेज में यही Correlation है। Correlation को अगर हम डिफाइन करें तो हम कह सकते हैं कि सहसंबंध दो चल राशियों में पाए जाने वाले संयुक्त संबंध की ओर संकेत करता है। Means correlation indicates a joint relationship between variables. अगर हम Correlation को क्लासिफाई करें तो इसको दो कैटेगरी में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला क्वांटिटेटिव Correlation और दूसरा क्वालिटेटिव Correlation. क्वांटिटेटिव Correlation को फर्दर तीन पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। First one is positive correlation, second one is negative correlation and third one is zero correlation. Positive correlation या धनात्मक सहसंबंध क्या है? यदि हमारे पास दो वेरिएबल्स हों, एक वेरिएबल की मात्रा अगर बढ़ रही है तो दूसरे वेरिएबल की मात्रा भी बढ़े, या एक वेरिएबल की मात्रा घट रही है तो दूसरे वेरिएबल की मात्रा भी घटे, तो ऐसा Correlation पॉजिटिव Correlation कहलाता है। कहने का तात्पर्य क्या है कि यदि दो वेरिएबल्स में समान दिशा में परिवर्तन हो रहा है तो वह धनात्मक सहसंबंध है।
When two variables change in same direction, it is said to be a positive correlation. दूसरा quantitative correlation negative correlation. Negative correlation का क्या मतलब है कि यदि हमारे पास दो वेरिएबल्स हों, एक वेरिएबल की मात्रा अगर बढ़ रही है तो दूसरे वेरिएबल की मात्रा घटे। यदि इस तरीके का रिलेशनशिप है दोनों वेरिएबल्स में तो हम कह सकते हैं कि इन दोनों वेरिएबल्स में नेगेटिव Correlation है। यहाँ परिवर्तन की दिशा विपरीत रहती है। कहने का तात्पर्य क्या है कि यदि दो वेरिएबल्स में विपरीत दिशा में परिवर्तन हो रहे हों तो उसे नेगेटिव Correlation कहा जाएगा। When two variables change in opposite direction, it is said to be a negative correlation. कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि हमारे पास दो वेरिएबल हैं, यदि हम एक में परिवर्तन कर रहे हैं तो दूसरे पर उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। यदि हम एक बढ़ा रहे हैं तो दूसरा न तो बढ़ रहा है न तो घट रहा है। मीन्स एक के परिवर्तन करने का प्रभाव दूसरे पर नहीं पड़ रहा है। यदि ऐसा सहसंबंध या ऐसा Correlation हमको मिलता है तो हम कह सकते हैं कि यह जीरो Correlation है। अगर हम Correlation का क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन देखें तो यहाँ Correlation को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला Linear correlation या रेखीय सहसंबंध और दूसरा Curvilinear correlation या वक्रात्मक सहसंबंध। कभी-कभी हमारे पास डेटा ऐसा मिलता है कि अगर हम दो वेरिएबल्स के डेटा की एनालिसिस करें और उनका ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करें तो हमको एक सीधी रेखा में ग्राफ मिलता है। इसका तात्पर्य यह है कि एक वेरिएबल में जैसे जैसे परिवर्तन हो रहा है उसी रेशियो में दूसरे वेरिएबल में परिवर्तन होता है। अगर परिवर्तन का रेशियो सेम है और उनको ग्राफिकली हम प्रेजेंट करें तो एक सीधी लाइन में हमको ग्राफ मिलता है। इस प्रकार का Correlation Linear correlation कहलाता है। लेकिन कभी-कभी स्टडीज में हम देखते हैं कि हमारे पास दो वेरिएबल्स का डेटा है और उनको हम ग्राफिकली प्रेजेंट करना चाहें तो कुछ समय तक ग्राफ ऊपर जाता है और एक लिमिट के बाद फिर ग्राफ नीचे आने लगता है और वह कर्व के आकार का शेप बन जाता है। जैसे मान लीजिए कि एज और मेमोरी दो फैक्टर है, इसकी स्टडी हमने किया है और दोनों के डेटा हमारे पास है, हम इनको ग्राफिकली प्रेजेंट कर रहे हैं तो हम देखते हैं कि जैसे जैसे एज बढ़ रहा है वैसे वैसे मेमोरी भी बढ़ रही है, लेकिन एक लिमिट आती है, एक सीमा आती है जिसके बाद एज तो बढ़ रहा है लेकिन मेमोरी फिर डाउन होने लगती है। तो जो ग्राफ का शेप है वो कर्व की तरह हो जाता है, इसीलिए इसको Curvilinear correlation या वक्रात्मक सहसंबंध कहते हैं।
जब भी हम साइकोलॉजिकल Statistics में दो वेरिएबल्स के बीच Correlation मेजर करते हैं, Correlation कैलकुलेट करते हैं, तो हमारे पास एक नंबर आता है, Correlation की वैल्यू आती है। यहाँ इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि जो वैल्यू आ रही है उसका इंटरप्रिटेशन हम कैसे करें। यह वैल्यू 0 टू 1 के बीच होती है। अगर Correlation की वैल्यू 0 टू 0.20 तक है, इसका मतलब है कि Correlation वैल्यू नेग्लिजिबल है, नगण्य है। अगर वैल्यू 0.21 से 0.40 के बीच आती है, इसका मतलब कि Correlation वैल्यू लो है। यदि Correlation वैल्यू 0.41 से 0.60 के बीच आती है, इसका तात्पर्य है कि दोनों वेरिएबल्स के बीच मॉडरेट Correlation एग्जिस्ट कर रहा है। अगर Correlation वैल्यू 0.61 टू 0.80 के बीच आता है, तो इसका मतलब है कि दोनों वेरिएबल्स के बीच हाई Correlation है। अगर Correlation वैल्यू 0.81 से लेकर 0.99 तक आता है, इसका मतलब है कि दोनों वेरिएबल्स के बीच बहुत अधिक Correlation है, very high level of correlation exist कर रहा है। और यदि दो वेरिएबल्स के बीच आपने Correlation निकाला और Correlation वैल्यू 1 आ जाता है, इसका मतलब है कि दोनों वेरिएबल्स के बीच परफेक्ट Correlation एग्जिस्ट कर रहा है। और साइकोलॉजिकल Statistics में कैलकुलेशन के बाद जो Correlation वैल्यू आता है उसे कोफिशिएंट ऑफ Correlation के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। अब सवाल ये उठता है कि अगर दो वेरिएबल्स के डेटा हमारे पास हों और हमको उन वेरिएबल्स के बीच Correlation ज्ञात करना हो तो हम कैसे ज्ञात करेंगे, कैसे Correlation कैलकुलेट करेंगे। Correlation कैलकुलेट करने के कई तरीके हैं। जो सबसे ज़्यादा प्रचलित तरीका है वह है Spearman's Correlation और पियर्सन्स Correlation. आज के लेक्चर में हम लोग यह समझेंगे कि Spearman's मेथड से Correlation कैलकुलेट कैसे हम कर सकते हैं। Spearman's Correlation को रैंक ऑर्डर मेथड या रैंक ऑर्डर Correlation या स्थान क्रम सहसंबंध या कोटि क्रम सहसंबंध के नाम से भी जाना जाता है। चूंकि रैंक ऑर्डर Correlation का प्रतिपादन चार्ल्स स्पीयरमैन ने किया था, इसलिए इस मेथड को Spearman's मेथड ऑफ Correlation भी कहा जाता है। स्पीयरमैन ने Correlation कैलकुलेट करने का जो फॉर्मूला दिया था वह फॉर्मूला है 1 minus six sigma D square upon N N square minus one.
चलिए एक छोटा एग्जाम्पल लेते हैं और समझते हैं कि Spearman's मेथड या रैंक ऑर्डर मेथड से Correlation का कैलकुलेशन हम कैसे कर सकते हैं और जो Correlation वैल्यू है उसका इंटरप्रिटेशन हम कैसे करेंगे।
एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं और समझते हैं कि रैंक ऑर्डर मेथड से Correlation कैलकुलेट कैसे किया जाता है। मान लीजिए कि पाँच स्टूडेंट हैं, student one, student two, student three, student four, student five. पांचों के इंग्लिश और Psychology में स्कोर्स हैं और उन्हीं का Correlation हमको ज्ञात करना है। मान लीजिए इंग्लिश में पहले स्टूडेंट ने 24 अंक प्राप्त किए, दूसरे ने 35 अंक, तीसरे ने 65, चौथे ने 40, पांचवें ने 50। और इनका Psychology में स्कोर पहले का 70, 70, दूसरे का 55, तीसरे का 40, चौथे का 60 और पांचवें का 30। मान लीजिए कि ये स्कोर दिया हुआ है कि पांच स्टूडेंट हैं, पांचों के इंग्लिश में मार्क्स दिए हुए हैं, Psychology में मार्क्स दिए हुए हैं। इन दोनों के बीच Spearman's मेथड से Correlation ज्ञात करिए। स्पीयरमैन मेथड से जो Correlation ज्ञात किया जाता है उसको रो के रूप में सिंबलाइज किया जाता है। रो या Correlation, Spearman's मेथड द्वारा Correlation का जो फॉर्मूला होता है वह होता है one minus six into sigma D square upon N N square minus one. हमारे पास पांच स्टूडेंट के दो सब्जेक्ट के मार्क्स दिए हुए हैं और इनके बीच Correlation ज्ञात करना है। सबसे पहले हम फॉर्मूला लिख देंगे। फॉर्मूला लिखने के बाद हम इन अंकों को टेबल में रखेंगे। एक टेबल बना लेते हैं। पहले में आप रखें स्टूडेंट्स को, दूसरे में सब्जेक्ट, पहला सब्जेक्ट है इंग्लिश, दूसरा सब्जेक्ट है psychology. Student one, student two, student three, student four, student five. हमारे स्कोर्स हैं वो इंग्लिश में हैं 24, 35, स्टूडेंट थ्री का है 65, स्टूडेंट फोर का है 40 और स्टूडेंट फाइव का है 50।
और Psychology में इनके स्कोर्स हैं, स्टूडेंट वन का है सेवेंटी, टू का है फिफ्टी फाइव, थ्री का है फोर्टी, फोर का है सिक्सटी एंड फिफ्थ स्टूडेंट का है थर्टी। ये हमने जो स्कोर्स दिए हुए हैं, जो सवाल दिया हुआ उसको एक टेबल फॉर्म में पहले हमने बना लिया। अब हम इसका कैलकुलेशन करेंगे। कैलकुलेशन करने के लिए आप दो तीन कॉलम प्रिपेयर कर लें। सबसे पहला काम आपका है कि इन स्कोर्स की रैंकिंग करनी है। तो पहला कॉलम आ जाता है R one, rank one means जो पहला सब्जेक्ट है इंग्लिश, इसकी हमको रैंकिंग करनी है। रैंकिंग कर, करने के लिए आप हाईएस्ट स्कोर को पहला रैंक देंगे, उसके बाद के स्कोर को दूसरा, उसके बाद के स्कोर को तीसरा, ऐसे करते हुए रैंकिंग करनी होती है। आप इंग्लिश का देखें तो हाईएस्ट स्कोर है 65, हाईएस्ट स्कोर 65 है, तो 65 को हम रैंक वन देंगे। 65 के बाद का स्कोर है 50, इसको आप सेकेंड रैंक दे दीजिए। 50 के बाद स्कोर है 40, 40 को आप थर्ड रैंक दे दीजिए। 40 के बाद स्कोर है 35, इसको आप फोर्थ रैंक दे दीजिए। और सबसे कम स्कोर है स्टूडेंट वन का 24, इसको फाइव रैंक दे दीजिए। मीन्स हाईएस्ट को वन और वह उसी क्रम में बढ़ते जाइए, highest to lowest one two three four five six, जितने स्टूडेंट हैं या जितने नंबर्स हैं उसके अकॉर्डिंग आप उनकी स्कोरिंग करते जाइए, सॉरी रैंकिंग करते जाइए। जब आपने आर वन कर लिया, फिर उसके बाद आप are to करिए, दूसरा रैंक निकालिए। दूसरा मीन्स दूसरे सब्जेक्ट का, जो कि आपका दूसरा सब्जेक्ट था Psychology, Psychology में स्कोर मिला हुआ था। अब इसकी रैंकिंग करिए, इसमें हाईएस्ट स्कोर क्या है सेवेंटी, सेवेंटी को आप रैंक वन कर दीजिए। उसके बाद सेवेंटी के बाद स्कोर है सिक्सटी, सिक्सटी को रैंक टू कर दीजिए। सिक्सटी के बाद स्कोर है फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव को रैंक थ्री कर दीजिए। फिफ्टी फाइव के बाद स्कोर है फोर्टी, फोर्टी को रैंक फोर कर दीजिए। उसके बाद स्कोर है थर्टी, थर्टी को रैंक फाइव कर दीजिए। अब आपको करना है कि डिफरेंस निकालना है, जिसको डी के रूप में लिखा जाता है। डी का मतलब है R one minus R two.
मीन्स जो रैंक वन है इससे रैंक टू को घटाते चले जाइए। जैसे पहला है फाइव और रैंक टू इसका है वन, तो five minus one is equal to four, four minus three is equal to one, one minus four is equal to minus three, three minus two is equal to one, two minus five is equal to minus three. ठीक है, रैंक वन से रैंक टू हमने निकाल दिया, ये माइनस कर दिया, ये हमारा डी मिल गया। अब जब हमको डी मिल जाता है फिर आप डी स्क्वायर कर लें, जो डी मिला हुआ है उसको स्क्वायर कर लें, तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, वन का स्क्वायर वन, थ्री का स्क्वायर नाइन, वन का स्क्वायर वन, थ्री का स्क्वायर नाइन। अब डी स्क्वायर का योग कर लें, आपको सिग्मा डी स्क्वायर मिल जाएगा, जो कि हमारे फॉर्मूला में था, sigma D square. D square का योग कर लें, sixteen plus one seventeen, seventeen plus nine twenty six, plus one twenty seven, plus nine thirty six. ये हमारा सिग्मा डी स्क्वायर मिल गया। अब फॉर्मूला में इन वैल्यूज़ को देखते जाइए एक बार फिर से। यहाँ जो कैलकुलेशन करने का फॉर्मूला था, फॉर्मूला क्या था रो का, one minus six into sigma D square upon N, N square minus one. Sigma D square हमको मिल गया है, वो है थर्टी सिक्स, और एन, एन मतलब कितने स्टूडेंट हैं, हमारे पांच स्टूडेंट हैं, तो n is equal to five. ये दोनों वैल्यू मिल गई। अब फॉर्मूला में हम रखते जाएंगे और कैलकुलेट कर Correlation ज्ञात कर लेंगे। So one minus six into sigma D square हमारा है thirty six, thirty six divided by N हमारा कितना है five, five square minus one is equal to Six multiplied by thirty six is equal to two hundred sixteen divided by 5 multiplied by 24 is equal to 1 minus 216 divided by 120. अब इसको सॉल्व करें। चार से अगर हम क्रॉस करते हैं तो हमारा आ जा रहा है one minus fifty four by thirty is equal to one minus fifty four divided by thirty is equal to one point eight. So one minus one point eight is equal to minus point eight या माइनस पॉइंट एट ज़ीरो। तो हमारा Correlation क्या आ रहा है? Correlation आ रहा है माइनस पॉइंट एट ज़ीरो। पहले हम लोगों ने देखा था कि अगर हमारे पास Correlation की वैल्यू आ जाती है तो फिर उसका इंटरप्रिटेशन हम कैसे करते हैं। पॉइंट सिक्स वन से पॉइंट एट ज़ीरो तक हाई लेवल ऑफ Correlation आता है। सो, अगर इसका एक्सप्लेनेशन आप करें तो Psychology और इंग्लिश के स्कोर्स में हाई नेगेटिव Correlation पाया जा रहा है। इस प्रकार से कोई भी हमारे पास दो वेरिएबल्स के स्कोर्स मिले हों और उनका Spearman's मेथड से कैलकुलेशन करना हो, हमको Correlation निकालना हो, तो सिंपली उन वैल्यूज़ को टेबल में रखें। फिर पहले पहले वेरिएबल का के स्कोर्स के आधार पर उनकी रैंकिंग कर दें जो कि आर वन हो जाएगा। फिर दूसरे वेरिएबल के स्कोर्स के आधार पर उनकी रैंकिंग कर दें जो कि आर टू हो जाएगा, रैंक वन रैंक टू, और फिर उन रैंक्स के बीच रैंक वन और रैंक टू के डिफरेंस को आप देख लें, रैंक वन माइनस रैंक टू कर दें, डिफरेंस आ जाएगा डी, और फिर उसके बाद डी स्क्वायर निकाल दें, जो डी आया हुआ है उसका आप स्क्वायर कर दें और जो डी स्क्वायर है उसका योग कर हम सिग्मा डी स्क्वायर निकाल लें। जब हम, हमारे पास सिग्मा डी स्क्वायर आ जाता है और एन ऑलरेडी दिया रहता है, फिर उसके बाद इन वैल्यूज़ को फॉर्मूला में रखकर हम कैलकुलेशन कर सकते हैं और Correlation निकाल सकते हैं। सो Spearman's मेथड द्वारा Correlation ज्ञात करना बहुत ही सिंपल होता है और इसके द्वारा रैंकिंग के आधार पर हम Correlation ज्ञात करते हैं। यहाँ एक बात और समझने की है, मान लीजिए कोई स्कोर, एक ही स्कोर दो जगह आ रहा हो, मान लीजिए है सेवेंटी 95, 60, 40 और 60। मान लीजिए ये स्कोर्स हैं और इसकी रैंकिंग करनी है। ये थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है पहले की अपेक्षा, क्योंकि पहले में कोई स्कोर रिपीट नहीं कर रहा था। अब यहाँ अगर हम करें तो अगर आर वन करते हैं तो 70 सबसे हाईएस्ट, 95 सबसे हाईएस्ट है, तो 95 को हम रैंक 1 कर दें। 95 के बाद क्या है, 70, 70 को रैंक 2, और 70 के बाद दो स्कोर एक साथ आ रहा है 60 और 60, जो कि रैंक 3 और रैंक 4 पर आ रहा है, क्योंकि 1 2 ऑलरेडी हमने रैंकिंग कर दी है, तो तीसरे और चौथे रैंक पर 60 आ रहा है। तो यहाँ क्या करना होगा, 3 plus four divided by two is equal to three point five. अब यहाँ हम इन 60 को 3.5, 3.5 दोनों को एक रैंक दे देंगे, दोनों को, दोनों के रैंक का एवरेज हम कर देते हैं, चूँकि थर्ड पे 60 है और फोर्थ पे 60 है, तो दोनों का आप एवरेज करेंगे तो 3.5 आएगा। ये थ्री पॉइंट, अ, 3.5 आप दोनों को रैंक प्रोवाइड करा दें, तो हमारे पास रैंक 1, रैंक 2, रैंक 3, रैंक 4 मिल गया। अब लास्ट है आपका 40, 40 को रैंक 5 आप कर दें। इस प्रकार से कोई भी स्कोर हो, दो बार तीन बार दिया गया हो और किस रैंक पर वो आ रहा है उनको आप जोड़ दें। मान लो कि कोई स्कोर ऐसा है जो कि दूसरे पर है, तीसरे पर है, चौथे पर एक ही स्कोर है, तो two plus three plus four divided by three is equal to जो आएगा वो वैल्यू तीनों की रैंक हो जाएगी। तो इस प्रकार से रैंकिंग कर हम डिफरेंस ज्ञात कर Spearman's मेथड से Correlation ज्ञात कर सकते हैं।
तो इस प्रकार आज के लेक्चर में हम लोगों ने देखा कि स्टैटिस्टिकल Correlation क्या है, Correlation कितने प्रकार का होता है, Correlation वैल्यू का इंटरप्रिटेशन हम कैसे कर सकते हैं और Spearman's मेथड से या रैंक ऑर्डर मेथड से Correlation कैलकुलेट कैसे किया जाता है। मुझे आशा है कि इस लेक्चर के बाद Correlation के बारे में थोड़ी जानकारी आपको मिल गई होगी। तो चलिए आज का लेक्चर यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं Psychology के एक नए टॉपिक के साथ अगले PsychoTalk में। तब तक stay safe, always follow COVID appropriate behaviour and never disobey your parents. Thank you.